वे भी कमाना जो साथ में धन के तीन प्रियोग होते हैं धन के तीन प्रियोग होते हैं भोग दान नाश अगर भोग और दान नहीं हो रहा तो नाश अगर भोग और दान नहीं हो रहा तो नाश मैं आपको कामयाब होने का सूत्र दे रहा हूँ अभी एक जिंदगी भर कामयाब होने का और जिंदगी भर कामयाब रहने का सूत्र सुनना चाहते हो तो बोलो हाँ सबसे आसान रास्ता आगे बढ़ेने का 5% 10% जो तुमको ठीक लगे percentage तुम्हारे हाथ में भगवान को अपना पार्टनर बना लो 5% और 10% percentage in your hands make a partnership with you वो अगर पार्टनर हो partnership कैसे चलेगी सिर्फ कल्पना करो जितना पैसा कमाओ उसका कुछ भाग यह आप के उपर decide करता है और partnership हमेशा तब करो जब amount small है आप कहते हैं अभी तो कुछ ही नहीं अभी क्या फाइदा है अभी करने का फाइदा है क्योंकि अभी दिया जा सकता है जब बड़ा होगा तो देने का मन नहीं करेगा always do a partnership when the amounts are small आपने बोला 5% दोगा done, 100 करोड आजेंगे तो 5% देना मुश्किल होगा 100 अभी होंगे तो 5 रुपे देना आसान make a partnership with him my difference और कहते हैं दान अगर दाएं हाथ से दे तो बाएं हाथ हो और हमारे याँ तो उल्टा है हमारे याँ तो पंकों पे लगा जाता है फला की याद में दान वो आदमी मरने के बाद में घूमी रहा चकरगर्णी की तरह देखा होगा आप ने मेरी बात को अधरवाज मतल्यों किसी ने किया हो तो ऐसे मतलब बताने की क्या जरूरत है और तो और मैंने शम्शान घाट के बेंचों पे लिखा दिखा है फला की याद में दिया गया यह बताने की जरूरत होती है क्या है जिसको पता चलना है न उसको चल जाएगा लिखने की जरूरत नहीं होती जिसको पता चलना है उसको चल जाएगा लिखने की जरूरत 5% 10% choose your percentage today और be a partner of जो भी पैसा है और वो कहते हैं कि मैं करता हूँ इसलिए बता रहा हूँ जब तक आदमी आचरन नहीं करता उचारन नहीं करना चाहिए आचरन पहले उचारन है ना पहले आ आता है फिर उचारन देखो वरनमाला में भी पहले आएगा आ फिर आएगा पहले आचरन फिर उच्चारण उसे एक और चीज भी आती है कुछ लोग उच्चारण पहले करते हैं आचरण दो साला 5%, 10%, choose your percentage today become a partner और दान दीजी एक हाथ से कि दूसरे हाथ को भनक भी मैं आपको बताना चाहूँगा लेकिन लोग इतने निपट कंजूस है मुल्ला नसरुदीन को एक रात कुछ लोगों ने घर्द बोचा पीछे पिस्चल लगा दी मुल्ला नसरुदीन को एक रात कुछ लोगों ने घर्द बोचा और पीछे पिस्चल लगा जो है निकाल दे वरना जान से जाये गा मुला ने पीछे मुड़के देखा बोला थोड़ी देर सोचने दो वो लोग भी चौके ऐसा आदमे पहली बार मिला जिन्दगी दापे लगी है ऐसे में कौन सोचने की बात करता है मुला बोला मैं बेना सोचने की काम नहीं करता है मैं धर्मग्यानी हूँ ब्रमग्यान जानता हूँ ऐसे बेना सोचने समझे कुछ दिर मुला ने आख बंद करी आख खो ली बोला अच्छा तुम गोली मारो या आदमी और चौका बोला पागल है क्या तोड़े से पैसों के लिए मुला ने बोला दिखो मैं ब्रमग्यानी आदमी हूँ पैसा रखा है बुड़ापे के लिए जब पैसा ही नहीं रहेगा तो बुड़ापे मैं करूँ गा और इस जीवन का क्या है ये तो मुफ्त में मिला है एक दिन जाना ही है ले ले तू ही ले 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 तू ही ले ले कहते हैं वो आदमी भाग लिया कि इसको क्या मारना है मरे मराय को क्या मारना है ये तो सुर्गी है ही ऐसे ऐसे भी आग को कलाकार मिलेंगे आचा मुझे बता हो आप लोग करते भी होंगे ऐसा नहीं कि ये नहीं करते होंगे मिला पहले है कि दिया पहले है देते भी कम है देते भी बाद में फिर भी चौधरी है और मैं फिर एक बात बोलता हूं उसका उसी को देने में क्या महानता है उसका उसी को देने में क्या महानता है और किसी अख़बार पे किसी पंखे पे किसी बेंच पे आप में देखा यह नदियां यह मैंने बनाए और अस्तित्व उससे भरा पड़ा है उसने कहीं आप लिखते हैं फना की याद में पंखा डान दिया गया अब फना तो चला गया और आदमी घूमी रहे जा लोग पर तो वह भी कमाएं जो साथ में जाएगा मैं उस दिन भी मैं कहानी सुना रह ठाई उसका नाम था दान तुद भी से दोमस्ति में लग दिया था नाम निपत कंजूस था बेला नादे किसी बीभी ने बोला दानचन पूरी जिंदिग्य और जाने की बारी है कुछ तो दान करो कुछ तो साथ ले जाओ उसने बढ़ा दान नहीं होता मेरे सभाव नहीं है मैं क्या करूँ उसने बढ़ा गंगाई नहाओ कुछ तो धुलेंगे तो घर से 12 km दूर गंगा जी उसने बढ़ा चालो गंगाजी नहाने में कौन सा पईसा लगता है पैदल पैदल गया 12 km क्योंकि आटो करूँगा तो गंगा जी पहुंच अब बोला वहां घाट को जाओंगा तो पंडा मिलेंगे वो मांगेंगे वो मैंने मुर्दा घाट गया कि वहां तो सला कोई धंजट नहीं इतना कंजूस अब कहते हैं कि भगवान को मस्ति सूजी भगवान ने का ऐसा आदमी नहीं देखा अब जै जैसे डुकी मारने अंदर जुगा भगवान पंडा का रूप बना के सामने परकट हो गए जैसे ही बाहर निकला भगवान ने का जजमान की जैख हो उसने बोला तुम कौन हो बोले हम पंडा हैं बड़ संतोशी ब्रामन है वैसे तो यहां कभी कभी आते हैं तुम्हारे ऐसा भी कोई न कभी आता है साल साल भर का खाना दे जाता है आज वो सलवर का हम्तों नहीं सकते हैं बोला महीने का देतो बहला हम तो एक दिन कभी नहीं देसकते हैं तो नंशेट ठोड़ ऑधारी टैग टो फिला प्रक भीडेंगे फिल्ण ठीक है गया वापिस 12 किलोमेटर थका आरा बारा गया था बारा आया थका आया आया घर में आके सो गया थोड़ी देवार घर का दर्वाजा कट-कटा जजमान की जैवो बीवी ने दर्वाजा खोला देखा तो वही पंडा बोला हाँ बोला आपके पती देव ने कुछ उधार लियाया है वो लेने आया फ़ति हैंने आदमें को जगाया जागो किसी पंडा को कुछ तहने को दे आए तहे वोले हां बोले आगई हैं बार आ है कि मुले जा कि कह दो औरम का तबियाद हरा है हम कंजूस edeuch और बोली उनकी उसी तबिया बहुत खराब है आ पंडा ने बोला वो हमारे जजमान है, जब तक तबीयट ठीक नहीं होती, हम यहीं रहेंगे, तुम खाने वाने का समान बना दो हमको, हमें कोई तकलिफ ली, वो तो बैठी गया चौकड़ी मारके, अब बीवी फिर अंदर गई, बोली वो तो बैठी गया है, उसने बोला जा के कह दो कि मर अब यह आई, रोती रोती, तो गुजर गए, अब यह मर गए, उसने बोला जजमान गुजर गए, बोला तुम कहां गाउं में जा कि अकेली वरत खबर करोगी, हम खुदी खबर कर देते हैं, बाहर गए, और जब तक तो रोती तक तो बताए सब को, कि दान चंद गुजर अब दान चंद को बांद लिया, ले जाने की बारी, अब वो बीवी रोगे, यह मरे नहीं है, लोग उने बुला, यह तुम्हारा मो है, ऐसा, तुम्हारा मो है, सब को होता है, और वो कम बखत भी बंद गया, सांस रोके बैठा है, अब उसको ले जाने लगे, राम नाम से सते हैं, और वो भी चल पड़ा, इतना निपट कंजूस, चिता पर रख दिया, भगवान ने बोला, दुनिया हम से हारती है, हम इस से हारती है, भगवान ने बोला, यह मर जाएगा, साला कुछ देगा नहीं, भगवान ने बोला, हम जज्मान के कान में कुछ कहना चाते हैं लोगों ने बोला, कह दो महरा जब तो बस तयारी है, भगवान ने बोला, आया हूँ, बैकुंट से, तुझे संग नाता जोड, मैं बैकुंट से आया हूँ, तेरे संग नाता हमने जोड़ा हम भगवान हैं, आके खोल, इसको लगा, अरे वावाए, तो सुद खुद ने ने नहीं आये, इसने बोला, हमको कुछ नहीं चाहिए, बस देला छोड़ दो और जाओ, तो इतना कंजूस, कंजूस बाप को मरतिवी हालत में देखकर बेटे ने बुलवा लिया, और दो गुना बड़ा कफन सिलवा लिया, कि बाप ने जिंदगी बड़ बड़ा दर् कहते हैं कान में पढ़ते ही बेटे की बात, बाप उची ने खोली धीरे से आख बोले बेटे ठीक नहीं है तेरी मर जी, क्यों करता है पिजूल खर्ची, इस कफन के आधे कपड़े से मेरी लाज ढखना, आधा संभाल के रखना, कपड़ा है, रखा रहेगा, खराब नहीं तू जाएगा, तू जब मरेगा, तेरे काम आएगा, इतनी कन्जुशी, जाला एखना, रखा रहेगा, यू को आखा रहेट, five percent my defense, ten percent, choose your number, become a partner, to the universe, nobody can stop you my defense. और अखे विस दुनिया में कोई काक हता बड़्यम्ने से नही रोह सकति, झाल झाल